नमस्कार। दैनिक जीवन में हम लोग बहुत सारे वनस्पति पादप जो हमारे आसपास है, उनका उपयोग हम अपने विभिन्न कार्यों में करते हैं। तो जिन पादप और जिन वनस्पतियों का उपयोग हम लोग अपने दैनिक जीवन में करते हैं, उन पौधों को हम आर्थिक महत्व के अंतर्गत लेते हैं। तो आज हम इस वीडियो में जिन पादपों का उपयोग आर्थिक महत्व के लिए हम लोग करते हैं, उसी के बारे में मैं वस्तुनिष्ठ प्रश्न बना रहा हूँ। तथा इस वस्तुनिष्ठ प्रश्न में तो प्रश्न एक रहेगा, लेकिन मैं उससे जितने भी जानकारी रहेगी उसके बारे में बताते चलूँगा, ताकि इसमें जितने भी आपको महत्वपूर्ण प्रतियोगी परीक्षाओं में जो प्रश्न पूछा जाता है उसको कवर करते चलता हूँ, ताकि आप लोगों को बेसिक कॉन्सेप्ट क्लियर होते रहे और उससे जितने भी क्वेश्चन बनेंगे उन सब क्वेश्चन को आप हल कर सकते हो। तो ध्यान से सुनिएगा और ध्यान से वीडियो को देखते जाइएगा। तो पहला प्रश्न चालू करते हैं। कंचन किस पौधे का उन्नत किस्म है? तो कंचन जो होता है अंगूर, अमरूद और आम तीनों का ही उन्नत किस्म नहीं है। ये होता है आंवले का उन्नत किस्म। जो आंवला होता है ना, उसका ये उन्नत किस्म होता है, याद रखिएगा आंवला। उसके बाद है को वन वन फोर एट किस पौधे की प्रजाति है? तो जो को वन वन फोर एट है वो होता है गन्ने का उन्नत प्रजाति। गन्ने का जो उन्नत प्रजाति है इसी का है। और हमारे भारत देश के उत्तर प्रदेश में सबसे ज़्यादा गन्ने का उत्पादन किया जाता है, ये याद रखिएगा, उत्तर प्रदेश गन्ने के उत्पादन में सबसे आगे उत्तर प्रदेश का है। उसके बाद देखते हैं लिटमस किसे प्राप्त किया जाता है, मतलब जो लिटमस होता है वो किससे प्राप्त किया जाता है। तो इसमें देखते हैं जीवाणु इससे प्राप्त नहीं किया जाता, विषाणु से भी प्राप्त किया नहीं किया जाता और न ही प्रोटोजोआ से प्राप्त किया जाता है। तो बचा कौन? लाइकेन। और ये लाइकेन होता क्या चीज़ है? लाइकेन जो होता है शैवाल और फंगस दोनों का मिला हुआ रूप है, उसको लाइकेन बोला जाता है। और लाइकेन में कवक और शैवाल, कवक और शैवाल दोनों का मिश्रित रूप होता है। और इसका उपयोग है, ये सबसे बड़ा इंडिकेटर है। इंडिकेटर मतलब सूचक। लाइकेन वहाँ पे नहीं पाया जाएगा जहाँ पे वायु प्रदूषण की मात्रा सबसे अधिक होता है। तो ये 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 चीज़ भी है कि लाइकेन जो है वो सूचना देता है कि वायु प्रदूषण कहाँ पे ज़्यादा है। जहाँ पे वायु प्रदूषण ज़्यादा रहेगा वहाँ पे लाइकेन्स नहीं दिखा देते। और लाइकेन्स का उपयोग हम लोग लिटमस प्राप्त करने के लिए करते हैं। और लिटमस क्या चीज़ है? लिटमस जो होता है पत्र है एक प्रकार का। लिटमस पत्र बनाया जाता है जिससे हम अम्ल और क्षार की जो टेस्ट होता है वो करते हैं। टेस्ट मतलब परीक्षण करते हैं कि कौन सा पदार्थ अम्ल है और कौन सा पदार्थ क्षार है। इसके बारे में पहले भी एक वीडियो बना चुका हूँ अम्ल क्षार के लिए, आप इसमें देख सकते हैं मेरे चैनल में जाके विस्तार से उसमें बताया हूँ कि अम्ल किसे कहते हैं और क्षार किसे कहते हैं तथा उसका टेस्ट कैसे किया जाता है।
अगला देखते हैं, फलीदार पौधा जो कि एक पेट्रोपादप है। ये फलीदार पौधा क्या चीज़ होता है? तो फलीदार पौधा जिसके बीज को आसानी से दो भागों में विभक्त किया जा सकता है उसको फलीदार पौधा कहा जाता है। तो इंग्लिश में बोले तो डाइकॉटिलिडन्स, जिसके बीज को दो भाग में आसानी से विभक्त किया जा सकता है उसको फलीदार पौधा कहा जाता है। तो देखते हैं इसमें ये अब यहाँ पे एक नया शब्द दिख रहा है आपको, पेट्रो। पेट्रो मतलब होता है जिससे पेट्रोलियम पदार्थ प्राप्त किया जाता है उसको पेट्रोपादप कहा जाता है। तो इसमें देखते हैं अरहर, चना और मटर, ये तीनों से तो पेट्रो मतलब पेट्रोकेमिकल्स या डीजल वगैरह इस प्रकार के कोई भी उत्पाद अपन प्राप्त नहीं कर सकते। लेकिन ये जो करंज जो दिख रहा है उसके बीज जो होता है उसको आसानी से हम लोग दो भाग में विभक्त कर सकते हैं, वो विभक्त हो जाता है। तो ये जो करंज होता है, करंज से बायोडीजल के लिए जो ऑयल निकलता है उसका उपयोग बायोडीजल बनाने में किया जाता है। तो ये एक फलीदार पौधा है जिसका उपयोग पेट्रोपादप के रूप में करते हैं, या एक पेट्रोपादप है जो। अगला देखते हैं, जैव ईंधन एथेनॉल किस पौधे से प्राप्त किया जाता है? अभी हम लोग देखें कि करंज, करंज से अपन क्या प्राप्त कर सकते हैं? बायोडीजल के लिए मटेरियल्स, कच्चा पदार्थ प्राप्त कर सकते हैं ना। और कौन सा है? रतनजोत। तो ये जो रतनजोत है इससे भी बायोडीजल प्राप्त किया जाता है, है ना। गाजर से तो प्राप्त नहीं किया जा सकता और करंज से बायोडीजल प्राप्त किया जाता है, लेकिन ये उसका उत्तर नहीं है और न ही रतनजोत और जेट्रोपा है। तो जैव ईंधन के लिए एथेनॉल गन्ना से प्राप्त किया जाता है और कैसे, किससे प्राप्त किया जाता है? सीरा। याद कीजिए, सीरा प्राप्त होता है, सीरा जिसको बोला जाता है। तो ये जो सीरा है वो गन्ना से प्राप्त किया जाता है। तो जैव ईंधन एथेनॉल प्राप्त करने के लिए गन्ने का उपयोग किया जाता है। ये गन्ना इसका सही आंसर होगा। और बाकी जो है, जो रतनजोत और करंज, ये उसका उत्तर नहीं है, है ना। तो रतनजोत से बायोडीजल प्राप्त किया जाता है और करंज से भी बायोडीजल प्राप्त करने के लिए उसका उपयोग किया जाता है। तो याद रखिएगा सीरा, है ना, सीरा को याद रखिएगा। सीरा से जो प्राप्त होता है उसका उपयोग एथेनॉल बनाने में किया जाता है। एथेनॉल क्या चीज़ होता है? C two H five O H, मतलब दारू, है ना, जिसको केमिकल भाषा में C two H five O H बोला जाता है, एथेनॉल, है ना। बायोडीजल बनाने के लिए किस पादप का उपयोग किया जाता है? अभी हमने बताया कि बायोडीजल किससे किससे प्राप्त कर सकते हैं। तो बायोडीजल देखिए यहाँ पे दिखा हुआ है रतनजोत या जेट्रोपा, है ना। तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा? रतनजोत या जेट्रोपा। गन्ना से तो सीरा प्राप्त करते हैं, गाजर से तो नहीं प्राप्त होता और नहीं मूली से प्राप्त होता, है ना। तो इसका उत्तर हो जाएगा रतनजोत या जेट्रोपा। चिलगोजा किस पादप के बीज से प्राप्त किया जाता है? तो चिलगोजा जो है पाइनस से प्राप्त किया जाता है, पाइन से प्राप्त किया जाता है, ठीक है। किससे प्राप्त किया जाता है? पाइन के बीज से प्राप्त किया जाता है।
उसके बाद है शीतल पेय पदार्थ में खाली स्थान पाया जाता है। तो शीतल पेय पदार्थ जितने भी होते हैं या पेय पदार्थ जैसे चाय, कॉफ़ी, है ना, इन सब में क्या पाया जाता है? कैफीन पाया जाता है है ना। ये चाय की पत्ती से या जो कॉफ़ी बीज होता है उससे प्राप्त किया जाता है। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? कैफीन, ये उसका सही उत्तर है। निकोटीन जो होता है तंबाकू, है ना, तो ये भी नहीं होगा। टेनिन और रेजिन जो होता है ये भी नहीं होता। टेनिन और रेजिन को छाल से प्राप्त किया जाता है, पौधों के छाल से प्राप्त किया जाता है। तो इसका सही उत्तर क्या हो जाएगा? कैफीन, जो कि चाय की पत्ती और कॉफ़ी से प्राप्त किया जाता है। अगला पदार्थ है चाय की पत्तियों में विद्यमान खालिस्तान उत्तेजक पदार्थ होता है। अभी हमने बताया कि चाय पत्तियों में क्या पाया जाता है, तो उसका उत्तर क्या हो जाएगा? कैफीन। निकोटीन तो नहीं पाया जाएगा, ना ही टेनिन पाया जाएगा और ना ही रेजिन पाया जाएगा, है ना। तो चाय की पत्तियों में कैफीन पाया जाता है, याद रखिएगा, बहुत बार पूछा है। समुद्री घास में निम्नलिखित तत्व प्राप्त किया जाता है, है ना। तो समुद्री घास जिसको सी कैल्प बोला जाता है, तो सी कैल्प मतलब होता है हेलोजन, है ना। मुख्यतः समुद्री घास से हेलोजन प्राप्त किया जाता है और हेलोजन का जो समूह है वो फ्लोरीन से स्टार्ट होता है, फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन, और लास्ट में होता है एस्टेटिन। तो ये जो हेलोजन फैमिली होता है उसके जो सदस्य हैं फ्लोरीन है, क्लोरीन है, ब्रोमीन है, आयोडीन है। तो इनको हेलोजन क्यों कहते हैं? इनको हेलोजन इसलिए बोला जाता है क्योंकि ये जो लवण होते हैं और ये लवण मुख्यतः समुद्र से प्राप्त किए जाते हैं। तो समुद्री घास से क्या पाया जाएगा फिर? आयोडीन। अभी हमने बताया ना कि हेलोजन क्या होता है, फ्लोरीन, क्लोरीन, ब्रोमीन और आयोडीन। तो समुद्री घास से मुख्यतः आयोडीन को प्राप्त किया जाता है। गंधक जिसको सल्फर बोलते हैं, इससे प्राप्त नहीं करते हैं, है ना। लोहा, आयरन ये भी नहीं है और कॉपर ये भी नहीं है। तो समुद्री घास से निम्नलिखित में से क्या प्राप्त किया जाता है? तो आयोडीन, याद रखिएगा ये हेलोजन है, है ना। और हेलो का मतलब होता है लवण और जन का मतलब होता है उसके सदस्य, हेलोजन, है ना। हेलोजन को समुद्र से प्राप्त किया जाता है। केसर मसाला पौधे के किस भाग से प्राप्त किया जाता है, है ना। तो केसर मसाला जो होता है पौधों के वर्तिकाग्र या स्टिग्मा से प्राप्त किया जाता है। हींग पौधे के किस भाग से प्राप्त किया जाता है? हींग मतलब एस्फोटिडा, इसका बॉटनिकल नाम याद रखिएगा, पूछता है कभी कभी कि हींग का बॉटनिकल नाम क्या है करके, तो हींग का बॉटनिकल नाम होता है एस्फोटिडा और उसको प्राप्त किया जाता है जड़ से, उसके जड़ से प्राप्त किया जाता है। काम क्या है? ये बहुत ही मेडिसिनल प्लांट होता है, इसका उपयोग बहुत सारे दवाइयों के रूप में किया जाता है तथा सब्जियों में मसाले के रूप में भी इसका उपयोग किया जाता है। दाल में छौंक लगाना इसका मुख्य है, बहुत स्वादिष्ट बनता है उससे। भारतीय राजवुड के वृक्ष का सामान्य नाम क्या है, है ना। तो राजवुड, राजवुड या रेडवुड या भारी लकड़ी, दलबर्जिया, डलबर्जिया शिशु, क्या नाम उसका? डलबर्जिया।
डलबर्जिया सीसू, है ना? तो याद रखिएगा डलबर्जिया सीसू। और ये डलबर्जिया सीसू क्या चीज़ है? शीशम, जिसको नॉर्मल भाषा में हम लोग क्या बोलते हैं? शीशम, शीशम का पेड़, है ना। इसको राजवुड कहा जाता है या रेडवुड बोला जाता है या भारी लकड़ी भी बोला जाता है। अकेसिया तो बबूल है, यूकेलिप्टस जो होता है नीलगिरी का पेड़ होता है और एस्पोडिडा हींग का पेड़ होता है। तो इसका सही उत्तर हो जाएगा डलबर्जिया सिसु या शीशम। पूछता है कभी-कभी कि शीशम का बॉटनिकल नाम क्या है, तो डलबर्जिया सिसु हो जाएगा, है ना। बबूल का बॉटनिकल नाम क्या है, तो अकेसिया नीलोटिका, नीलगिरी का यूकेलिप्टस, है ना, और हींग का एस्फोटिडा। तो इस प्रश्न का आंसर क्या हो जाएगा? डलबर्जिया सिसु। मलेरिया की दवा कुनेन किस पादप से प्राप्त किया जाता है, है ना। तो मलेरिया का जो दवा होता है कुनेन होता है, ये तो हमको पता है, ठीक है। तो मलेरिया की जो दवा होती है अधिकांशतः क्या, सिनकोना, सिनकोना से प्राप्त किया। और सिनकोना किससे? छाल से, ये भी पूछता है ना। सिनकोना वृक्ष के किस भाग से कुनेन दवा को प्राप्त किया जाता है, तो इसका उत्तर क्या हो जाएगा? छाल, है ना। ये भी पूछा जाता है कि मलेरिया की दवा सिनकोना के किस भाग से प्राप्त किया जाता है, तो उसका उत्तर छाल। लेकिन यहाँ पे हमारा प्रश्न क्या है, मलेरिया की दवा कुनेन किस पादप से प्राप्त किया जाता है, तो उसका उत्तर है सिनकोना। औषधि पादप नहीं है। औषधि पादप किसे कहते हैं? ऐसे पौधे जिससे औषधि गुण वाले या औषधि प्राप्त किया जाता है उसको हम औषधि पादप कहते हैं, है ना। पौधों की अलग अलग वैरायटी होती है, किसी से अनाज प्राप्त करते हैं तो किसी से दाल प्राप्त करते हैं तो किसी से औषधि प्राप्त करते हैं। ये हमारा आर्थिक उद्देश्य है, आर्थिक आर्थिक चीज़ों के लिए हम अपने पौधों को उपयोग करते हैं। तो इसमें पूछ रहा है कि औषधि पादप किसे कहते हैं या औषधि पादप नहीं है बोल रहा है, नहीं है बोल रहा है ना। तो इसमें देखते हैं कौन कौन औषधि पादप है। एलोवेरा औषधि पादप है, इसलिए उसका उत्तर नहीं हो सकता। एलोवेरा क्या चीज़ है? घृत कुमारी, है ना। घृत कुमारी को एलोवेरा बोला जाता है। बहुत ही उपयोगी पेड़ है। अब पेड़ तो नहीं रहता, ये छोटा सा झाड़ी टाइप का रहता है, है ना। और अदरक ये भी औषधि पादप है, सर्दी खांसी के लिए उपयोग किया जाता है। और तुलसी ये भी औषधि पादप है। बचा कौन? मक्का। तो मक्का जो है औषधि पादप नहीं है, ये अनाज के लिए उपयोग किया जाता है। इसको उपयोग जो होता है अनाज प्राप्त करने के लिए किया जाता है, तो ये अनाज है इसका, है ना। तो औषधि पादप नहीं है मक्का। बाकी एलोवेरा, अदरक और तुलसी ये तो औषधि युक्त पादप है, इनसे औषधियाँ प्राप्त किया जाता है। अगला देखते हैं, दाल फैमिली किसे कहते हैं। अभी हमने बताया था कि ऐसे पौधे जिनके बीज को दो भागों में आसानी से बांटा जा सकता है उसको हम लोग क्या कहते हैं? डाइकॉटिलिडन्स बोलते हैं, है ना। तो ऐसे डाइकॉटिलिडन्स या ऐसे द्विबीजपत्री जिसका उपयोग हम लोग दाल के रूप में करते हैं, है ना। अब वो किस फैमिली से आते हैं ये देखते हैं। सोलेनेसी तो आलू और बैगन के लिए होता है। लिलियसी जो होता है प्याज और लहसुन के लिए होता है। पोइसी जो होता है अनाज की फैमिली होती है, है ना। तो बचा कौन? पेप्लियोनेसी, जिसको और एक नाम है उसका लेग्यूमिनेसी, है ना, इसका और नाम है लेग्यूमिनेसी, है ना, लेग्यूमिनेसी भी कहा जाता है। तो लेग्यूमिनेसी फैमिली ऐसी फैमिली है जिससे बहुत सारे दाल प्राप्त किया जाता है। जैसे दालों का राजा उड़द को कहा जाता है, है ना। बहुत बार पूछता है कि दालों का राजा किसे कहा जाता है, तो उड़द को दाल का राजा कहा जाता है, है ना। उड़द दाल है, मूंग दाल है, अरहर है, चना है, मटर है, ये सब जितने भी दाल हैं वो हमको पेप्लियोनेसी फैमिली से प्राप्त होता है, अर्थात लेग्यूमिनेसी परिवार से प्राप्त होता है। तो दाल फैमिली का फैमिली किसे कहा जाता है? पेप्लियोनेसी कहा जाता है। एक चीज़ और इसमें बता देते हूँ, जितने भी दाल फैमिली होते हैं उनकी सबकी जड़ों में गांठ पाया जाता है, है ना। और उस गांठ में क्या पाया जाता है? एक बैक्टीरिया जिसका नाम होता है राइजोबियम। क्या होता है नाम? राइजोबियम। इस प्रश्न को अक्सर मतलब मोस्टली पूछा जाता है, राइजोबियम किसकी जड़ में पाया जाता है ना। तो राइजोबियम जो होता है ना, पेप्लियोनेसी या लेग्यूमिनेसी कुल के पौधों की जड़ों में पाया जाता है, जो नाइट्रोजन स्थिरीकरण करने के काम में आता है, है ना। जो किस काम आता है? नाइट्रोजन स्थिरीकरण करने के काम में आता है और पौधों की उर्वरा शक्ति को बढ़ाता है। इसका मुख्य काम यह है कि फसलों का रोटेशन करते हैं, फसल के चक्रण करने में काम आता है, जिससे फसल की जो उर्वरा शक्ति है वो बढ़ी रहे। उसके बाद देखते हैं विटामिन सी से भरपूर परिवार किसे कहते हैं, है ना। तो इसमें देखते हैं ये जो विटेसी है ना, ये तो अंगूर का होता है, ठीक है। केरिकेसी पपीता के लिए आता है, और मिर्टेसी जो है, मिर्टेसी में आते हैं आपका अमरूद, लौंग, है ना। तो ये तो नहीं हो सकते उसके उत्तर, विटेसी भी नहीं हुआ, केरिकेसी भी नहीं हुआ, और मिर्टेसी, है ना। मतलब ये विटामिन सी का मतलब होता है जिससे, जिसमें खट्टे फल, है ना, खट्टे फल से ज़्यादातर हम लोग विटामिन सी प्राप्त करते हैं। तो खट्टे फल आता है रूटेसी में, जिसको हम लोग साइट्रेसी भी बोलते हैं, जिसे क्या बोलते हैं? साइट्रेसी। तो साइट्रेसी या रूटेसी में आता है आपका नींबू, संतरा, मौसमी, है ना। ये सब जितने भी है इसमें भरपूर मात्रा में विटामिन सी हमको प्राप्त होता है, है ना। तो विटामिन सी से भरपूर परिवार कौन सा हो जाएगा? रूटेसी। फूल गोभी का खाने योग्य भाग, फूल गोभी पूछ रहे हैं ना, पत्ता गोभी या गांठ गोभी नहीं पूछ रहे हैं। तो याद रखिएगा फूल गोभी का जो खाने योग्य भाग होता है पुष्पक्रम होता है। जड़ तो गांठ गोभी के लिए होता है, तना को तो नहीं खाते, है ना। पत्ती में पत्ता गोभी खाया जाता है। तो इसका उत्तर न जड़ है और न ही तना है और न ही पत्ती है। तो फूल गोभी का खाने योग्य भाग क्या होता है? पुष्पक्रम, याद रखिएगा, पूछा जाता है। बेर का फल है, मतलब बेर किस प्रकार का फल है, उसमें दिख रहा है आपको बेरी दिख रहा है, फट से टिक लगा दोगे बेरी है करके, लेकिन ये गलत है, है ना। तो बेरी फल क्या चीज़ है? बेरी फल देखिए क्या होता है, है ना। एक तो सुपारी होता है, है ना, और क्या होता है?
पपीता, पपीता को भी बेरी बोला जाता है, ठीक है। उसके बाद देखते हैं नट। नट में क्या आएगा? काजू, लीची, सिंघाड़ा, ये सब नट में आता है। पेपो में क्या आ जाएगा? खीरा और खरबूजा। तो बचा कौन? ऑस्टिल, है ना। तो बेर एक फल है, कौन से प्रकार का? ऑस्टिल प्रकार का फल है, याद रखिएगा। कंफ्यूज मत हो जाना कि बेर का फल बेरी लिखा हो तो बेरी में टिक कर दिए, गलत हो गए, है ना। तो बेर का जो फल होता है वो ऑस्टिल है। और जो इसका सदस्य और कौन है? नारियल। नारियल भी ऑस्टिल फल है, कभी कभी पूछता है। और नारियल को क्या बोलते हैं? कल्पतरु बोलते हैं, है ना, याद रखिएगा। नारियल को कल्पतरु भी बोला जाता है या कल्प वृक्ष भी बोला जाता है। आगे चलते हैं। इमारती लकड़ी पौधा का कौन सा भाग होता है, है ना। इमारती लकड़ी किस, इमारती लकड़ी मतलब जिससे हम लोग फर्नीचर बनाते हैं, तो वो पौधे का कौन सा भाग होता है, ठीक है। प्राथमिक फ्लोएम तो नहीं होगा क्योंकि वो बहुत नरम होता है, इसलिए उसका उपयोग इमारती लकड़ी के रूप में उपयोग नहीं कर सकते। प्राथमिक जाइलम भी नहीं होता, वो भी नरम होता है। द्वितीयक फ्लोएम भी नहीं होता, बचा कौन? द्वितीयक जाइलम। तो द्वितीयक जाइलम जो सेकेंडरी जाइलम जिसको बोलते हैं, सेकेंडरी जाइलम, द्वितीयक जाइलम, है ना, इसका उत्तर होगा। इसका उपयोग इमारती लकड़ी या पौधों के रूप में किया जाता है, हाँ, इमारती लकड़ी के रूप में किया जाता है। उसके बाद है H D two one three five और H D two one eight nine, बहुत बार पूछा गया इस प्रश्न को। ये किस पौधे का उन्नत किस्म है? तो ये होता है गेहूं, याद रखिएगा किसका है? गेहूं का। तो गेहूं का ये उन्नत किस्म होता है। उसके बाद देखते हैं छत्तीसगढ़ के राजकीय वृक्ष का वैज्ञानिक नाम क्या है। तो देखिए इसमें पहला लिख रहा है टेक्टोना ग्रैंडिस। टेक्टोना ग्रैंडिस जो होता है सागौन का होता है बॉटनिकल नाम, याद रखिएगा, बहुत बार पूछा है। आ, एक तो सागौन क्या होता है कि इमारती लकड़ी में आता है, उससे बहुत सारे फर्नीचर बनाया जाता है। तो सागौन का बॉटनिकल नाम क्या होता है? Tectona grandis. दूसरा है डलबर्जिया सिसु, अभी बता चुके हैं डलबर्जिया सिसु रेडवुड के रूप नाम से भी जाना जाता है, तो डलबर्जिया सिसु भी नहीं है। उसके बाद पाइनस लॉन्गिफोलिया ये भी नहीं है। बचा कौन? सोरिया रोबुस्टा, है ना, सोरिया रोबुस्टा जिसको हम लोग क्या बोलते हैं? साल या सरई बोला जाता है। तो छत्तीसगढ़ का राजकीय वृक्ष क्या है? साल या सरई, जिसका बॉटनिकल नाम होता है सोरिया रोबस्टा, है ना, याद रखिएगा। तो इस प्रकार से ये हमारा वीडियो अभी यहाँ पे समाप्त करते हैं। हमारा वीडियो आप लोगों को यदि पसंद आया हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए और अधिक से अधिक शेयर कीजिए, और हमारे चैनल को यदि आपने सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।